नमस्ते बच्चों। बच्चों, देखो तो ये क्या है? हाँ, बिल्कुल ठीक, हल्दी है। आओ अब मैं आप लोगों को एक जादू दिखाती हूँ। देखो, इस कटोरी में क्या है? हाँ, पानी है। अब मैं इस हल्दी को पानी में घोलती हूँ, ठीक है? ये चम्मच से थोड़ी सी हल्दी ली और इसको घोलती हूँ। देखते हैं, थोड़ी देर इसको घोलते हैं, है ना? अब मैं इस हल्दी को इस पानी में घोलती हूँ। अरे, ये क्या हुआ? ये पानी तो लाल हो गया। हल्दी घोलने पर तो पानी पीला होना चाहिए, लेकिन ये तो खून की तरह लाल हो गया। ये तो चमत्कार हो गया। ये क्यों हुआ होगा? इसका उल्लेख हम आगे करेंगे। आइए आज हम कक्षा पांचवी के पाठ 25 चमत्कार पाठ का अध्ययन करते हैं। यह पाठ एक एकांकी है। बच्चों, आपको पता है एकांकी किसे कहते हैं? जब कोई नाटक एक अंक वाला होता है तो उसे एकांकी कहा जाता है। एकांकी में किसी एक व्यक्ति का ही पूरा वर्णन होता है। प्रस्तुत पाठ में समाज के कुछ चालाक किस्म के लोगों द्वारा मामूली सी बीमारी को जादू टोने या मंत्र शक्ति से दूर करने की बात बताकर लोगों को भ्रमित करने के प्रयासों का पर्दाफाश किया गया है। इस पाठ में कुछ पात्र हैं, तो इस पाठ के पात्रों का एक परिचय। राहुल कॉलेज का एक विद्यार्थी, इसकी आयु लगभग 18 वर्ष। रोशन, ये राहुल का मित्र है और विज्ञान का विद्यार्थी भी है। स्वामी, साधु की वेशभूषा में एक कपटी व्यक्ति और इनकी आयु है लगभग 45 वर्ष। जतिन, जतिन 6 वर्ष का एक छोटा सा बालक है। और माँ, जतिन की माँ, इनकी आयु लगभग 35 वर्ष। इस एकांकी में एक इंस्पेक्टर भी हैं और वो पुलिस अधिकारी हैं, इनकी आयु लगभग 30 वर्ष है।
एक सिपाही भी है, ये भी पुलिस के कर्मचारी हैं। इनकी आयु भी लगभग 35 वर्ष है। पर्दा खुलता है। मंच पर स्वामी जी अपना थैला तथा कुछ टीम टाम लिए बैठे हैं। वे अपना चमत्कार दिखाने की तैयारी में हैं। ठीक उसी तरह जैसे अभी मैंने आपको दिखाया ना। पर्दा खुलते ही दर्शकों में खुसुर फुसुर होने लगती है। स्वामी, भाइयों, अब आप लोग शांत हो जाइए। अभी आप लोगों के सामने मैं अपनी मंत्र शक्ति का प्रदर्शन करूंगा, लेकिन सबसे पहले एक बार जोर से तालियां बजाइए। सभी लोग तालियां बजाते हैं। तभी रोते हुए जतिन को लेकर उसकी माँ मंच पर आती है। माँ हाथ जोड़कर स्वामी जी से, स्वामी जी, मेरे बच्चे के पेट में बहुत दर्द है, कृपया इसका उपचार कर दीजिए। स्वामी, अरे बहन जी, यह आप क्या कराने आ गई? मैं तो अपना चमत्कार दिखाने आया था। चलो इसी बालक पर अपना चमत्कार दिखाऊंगा। बोलो बहन जी, इसे क्या कष्ट है? माँ, स्वामी जी, इसके पेट में अक्सर भयंकर दर्द उठता है। स्वामी जी जतिन की कमीज उठाकर उसका पेट देखते हैं। स्वामी गंभीर मुद्रा में, ओह अनर्थ, इसके पेट में तो पथरी है। माँ घबरा जाती है और घबराकर, यह आप क्या कह रहे हैं स्वामी जी? स्वामी, मैं ठीक कह रहा हूँ, लेकिन घबराओ नहीं, मैं अभी अपनी मंत्र शक्ति से इसकी पथरी निकाल देता हूँ। आओ बेटा, तुम यहाँ पर लेट जाओ। स्वामी जी जतिन को एक ऊंची जगह पर लेटा देते हैं और उसकी कमीज पर एक बोतल से पानी जैसा कुछ छिड़कते हैं। इसी समय मौका देखकर राहुल व रोशन चुपके से स्वामी जी के पास में रखा सामान बदल देते हैं। जतिन लगातार रोता रहता है। स्वामी, मत रो बेटे, मैं अभी तेरा दर्द दूर कर देता हूँ। एक पुड़िया से कोई पाउडर जतिन को खाने को देते हैं। उसे खाने के बाद जतिन चुप हो जाता है। स्वामी जी आहिस्ता आहिस्ता जतिन के पेट पर हाथ फेरते हैं। अचानक जतिन के पेट से खून बहने लगता है। माँ बेटे के पेट से खून बहता देखकर, स्वामी जी, यह खून कैसे बहने लगा?
स्वामी प्रसन्न होकर, घबराओ नहीं, मेरा प्रयास सफल हो गया। ये रही इसके पेट की पथरियां। हाथ फैलाकर दो छोटी कंकरियां दिखाते हैं। इन्हें मैंने अपनी मंत्र शक्ति से बाहर निकाला है। माँ, लेकिन इसका खून? स्वामी, घबराओ नहीं, सब ठीक हो जाएगा। लड़के का पेट पूछते हैं और दर्शकों से कहते हैं, भाइयों, आप में से कोई एक दो दर्शक आकर देख सकते हैं, इसके पेट पर कोई घाव नहीं है। मंच पर दर्शक आते हैं और जतिन का पेट देखते हैं। दर्शक आश्चर्य भाव से, भाइयों, सच में जतिन के पेट पर कोई घाव नहीं है। दर्शक वापस लौट जाते हैं। स्वामी अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, देखा, कोई घाव नहीं, यह सब मेरे मंत्रों का कमाल है। भीड़ स्वामी जी की जय जयकार करती है। स्वामी हाथ ऊपर उठाकर, ठीक है, ठीक है, आप लोग शांत हो जाएं। अब मैं आप लोगों को एक और जादू दिखाऊंगा। अपने थैले में से एक नारियल निकालकर सबको दिखाते हुए, स्वामी, यह है मेरी 20 साल की तपस्या का अद्भुत नमूना। अभी आप लोगों के सामने इसे तोड़ूंगा तो इसमें से फूल बरसेंगे। नारियल जमीन पर पटक देते हैं पर उसमें से कुछ भी नहीं निकलता। राहुल का मंच पर आना होता है। राहुल मुस्कुराकर, यह क्या स्वामी जी महाराज, नारियल तो खाली है, इसमें से तो कुछ भी नहीं निकला, जबकि यह चमत्कार तो मेरा दोस्त रोशन कर सकता है। स्वामी खिसियाते हुए, क्या बक रहे हो? रोशन का प्रवेश। रोशन, यह बक नहीं रहा, ठीक कह रहा है। मैं अभी यह चमत्कार करके दिखाता हूँ। अपने थैले में से नारियल निकालकर उसे जमीन पर पटकता है। इसमें से ढेर सारे मोंगरे के फूल निकलते हैं। रोशन, देखा यह आश्चर्य आपने? लोग तालियां बजाते हैं। राहुल स्वामी जी से, देखा आपने मेरे दोस्त का चमत्कार? स्वामी रोष में, रोष यानी गुस्सा, यह छोकरा मेरी बराबरी नहीं कर सकता। मैं अपनी मंत्र शक्ति से आग लगा सकता हूँ। मेरी मंत्र शक्ति देखो। स्वामी अपने थैले से लाल कागज़ निकालकर उसके टुकड़े करता है। फिर एक शीशी दिखाते हुए कहता है, अब मैं कागज़ के इन टुकड़ों पर अभिमंत्रित जल डालूँगा और ये कागज़ जल उठेंगे। स्वामी कागज़ पर शीशी का पदार्थ डालता है, पर आग नहीं जलती। राहुल, लगता है आपका यह मंत्र भी बेकार हो गया स्वामी जी। लेकिन लोगों को निराश नहीं होना पड़ेगा, क्योंकि मेरा दोस्त यह चमत्कार भी दिखा सकता है। रोशन कागज़ फाड़ते हुए, ये रहे कागज़ के टुकड़े और यह मैंने डाला इन पर अभिमंत्रित जल और यह आग जल उठी। आग जलने पर सभी लोग ज़ोर से तालियाँ बजाते हैं, जबकि स्वामी जी क्रोध में अजीब तरह से मुँह बनाते हैं। तभी मंच पर इंस्पेक्टर व सिपाही आते हैं। इंस्पेक्टर, सिपाही, इस ढोंगी को गिरफ़्तार कर लो, अब इसकी पोल खुल चुकी है। सिपाही आगे बढ़कर स्वामी जी को पकड़ लेता है। स्वामी क्रोध में, यह आप क्या कर रहे हैं? मैं सिद्ध योगी हूँ, सबको भस्म कर दूँगा। राहुल, अच्छा, तब आप वह मंत्र भी आजमा कर देख लीजिए, शायद काम बन जाए। इंस्पेक्टर स्वामी की नकली दाढ़ी नोचते हुए, मुझे इसकी बहुत दिनों से तलाश थी। मैं तुम्हारा आभारी हूँ रोशन, जो तुमने इसकी पोल खोलकर इसे पकड़वाया। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि ये चमत्कार होते कैसे हैं। रोशन, सबसे पहले मैं पथरी का चमत्कार बताता हूँ। दरअसल बात यह है कि इस स्वामी ने सबसे पहले लड़के के पेट पर चूने का पानी मला। चूने के पानी से हल्दी ने रासायनिक क्रिया करके लाल रंग बना दिया, जिसे सब लोगों ने खून समझ लिया और फिर हाथ में छिपी कंकड़ी को पथरी बता दिया। तो बच्चों, पाठ के शुरू में मैंने भी आपको हल्दी को पानी में घोरा था ना, तो पानी लाल हो गया था। वो पानी चूने का पानी था और चूने का पानी और और हल्दी में रासायनिक क्रिया होती है, इसलिए पानी लाल हो जाता है, है ना। तो चूने के पानी और हल्दी से इस तरह से चमत्कार किया गया था। तो ये कोई चमत्कार है नहीं, ये केवल एक रासायनिक क्रिया है। ये पानी पूरा लाल चूने का पानी और हल्दी की रासायनिक क्रिया के कारण हुआ है। अब आगे देखते हैं एकांकी में और क्या-क्या हुआ है।
इंस्पेक्टर, लेकिन यह लड़का चुप कैसे हो गया था? रोशन, भभूत में मिली मीठी सैकरीन के कारण। जैसे ही इसे मीठा मीठा लगा, इसने रोना बंद कर दिया। माँ, हाँ बेटा, तुम ठीक कहते हो। जब भी यह कोई मीठी चीज खा जाता है, रोना बंद कर देता है। लेकिन नारियल से फूल कैसे निकल सकते हैं? रोशन, आप लोग तो जानते ही हैं कि नारियल में तीन आंखें होती हैं। उसकी एक आंख में छेद करके पहले से मोंगरे की कलियां डाल दी गई हैं, जो अंदर खिलकर फूल बन गई हैं। इंस्पेक्टर, और पानी डालने से कागज कैसे जल गए? रोशन, उन कागजों पर पोटेशियम परमैंगनेट का लेप चढ़ा था। जब उन पर पानी के बहाने ग्लिसरीन डाला तो दोनों में क्रिया हुई और आग जल पड़ी। ये सब विज्ञान के चमत्कार हैं। स्वामी महाराज इन्हें मंत्र का चमत्कार कहकर वाहवाही लूटने वाले थे, पर मैंने सामान बदलकर इनकी पोल खोल दी। इंस्पेक्टर, वाह रोशन, तुमने अपनी बुद्धि से लोगों को भ्रमित होने से बचा लिया। स्वामी को संबोधित करते, अब चलो स्वामी महाराज, मैं थाने में तुम्हें अपना चमत्कार दिखाता हूँ। सभी लोग जोर से तालियां बजाते हैं और चमत्कार भई चमत्कार, विज्ञान के देखो चमत्कार चिल्लाते हैं और पर्दा गिरता है। तो बच्चों, आप लोगों ने अभी इस एकांकी में विज्ञान के बहुत सारे चमत्कारों के बारे में जाना। अब इस पाठ से संबंधित कुछ अभ्यास कार्य करते हैं। पहला प्रश्न है, किसके पेट में दर्द हो रहा था? इसका उत्तर है, जतिन के पेट में दर्द हो रहा था। अगला प्रश्न है, स्वामी ने जतिन के पेट में दर्द होने का क्या कारण बताया? इसका उत्तर है, स्वामी ने जतिन के पेट में दर्द होने का कारण पेट में पथरी का होना बताया। अगला प्रश्न है, जतिन के पेट से खून कैसे बहने लगा? इसका उत्तर है, स्वामी ने उसके पेट पर चूने का पानी मला और उस पर हल्दी का चूर्ण बच्चे के पेट पर लगाया। चूने के पानी से हल्दी ने रासायनिक क्रिया करके लाल रंग बना दिया, जिसे जनता ने खून समझा। इस तरह जतिन के पेट से खून बहने लगा। अब अगला प्रश्न, रोशन ने क्या-क्या चमत्कार दिखाए? तो इसका उत्तर है, रोशन ने निम्नलिखित चमत्कार दिखाए। पहला है, रोशन ने नारियल को जमीन पर पटक कर फोड़ा और उसमें से ढेर सारे मोंगरे के फूल निकाले। दूसरा है, रोशन ने कागज के टुकड़ों पर अभिमंत्रित जल डालकर आग जलाकर दिखाया। तीसरा है, रोशन ने पथरी का चमत्कार भी बताया कि हाथ में हल्दी का चूर्ण एवं कंकड़ी छिपाकर पेट पर हाथ फेरने से चूर्ण के पानी से हल्दी ने रासायनिक क्रिया करके लाल रंग बना देती है, जिसे सब लोग खून समझने लगते हैं। इस तरह रोशन ने चमत्कार करके बताया। अगला प्रश्न है, नारियल से फूल कैसे निकले? इसका उत्तर है, नारियल की एक आंख में से मोंगरे की कलियां भर दी, जो खिलकर फूल बन गई और भीड़ के सामने नारियल फोड़ने पर वे निकल पड़ी। अगला प्रश्न है, भीड़ ने स्वामी की जय जयकार क्यों की? तो इसका उत्तर है, भीड़ ने स्वामी की जय जयकार इसलिए की क्योंकि साधु ने सबके सामने जतिन के पेट से खून निकालते हुए दिखाया तथा उसके पेट से पथरी निकालते हुए भी दिखाया। उसने दर्शकों को बताया कि सब देख सकते हैं कि इसके पेट पर कोई घाव भी नहीं है। इस चमत्कार को देखकर भीड़ ने स्वामी जी की जय जयकार की। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग करो। अब यहाँ पर कुछ मुहावरे हैं। पोल खोलना, हैरान रह जाना, खुसुर फुसुर करना, भस्म कर देना। तो यहाँ मुहावरे हैं और फिर मुहावरे का अर्थ भी बताया गया है और उसका वाक्यों में प्रयोग भी बताया गया है। तो पहले हम पहले मुहावरे का अर्थ देखते हैं। पहला मुहावरा है पोल खोलना। इसका अर्थ होता है गुप्त बात को खोलना या भेद बताना। अब इसका वाक्य में प्रयोग, राहुल ने ढोंगी स्वामी की पोल सबके सामने खोल दी।
दूसरा है हैरान रह जाना। इसका अर्थ होता है आश्चर्यचकित रह जाना। अब इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे, ताजमहल की सुंदरता देखकर विदेशी हैरान रह जाते हैं। अब तीसरा है खुसुर फुसुर करना। इसका अर्थ है किसी की बात किसी से छुपाकर धीरे धीरे करना। अध्यापक जैसे ही कक्षा से बाहर निकले, कुछ बच्चे आपस में खुसुर फुसुर करने लगे। अगला है भस्म कर देना। इसका अर्थ होता है नष्ट कर देना। पहले ऋषि मुनि अपने श्राप से कुछ भी भस्म कर देते थे। अगला है उचित विभक्ति चिन्ह लगाकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो इसमें का है, स्वामी जी जतिन खाली स्थान है, एक ऊंची जगह लिटा देते हैं। तो यहाँ आएगा, कौन सी विभक्ति आएगी? स्वामी जी जतिन को एक ऊंची जगह लिटा देते हैं। अब इसका खा देखते हैं। स्वामी जी जतिन खाली स्थान कमीज उठाकर देखते हैं। तो इसका आएगा, क्या कौन सी विभक्ति आएगी? स्वामी जी जतिन की कमीज उठाकर देखते हैं। अगला है, स्वामी जी पेट खाली स्थान दर्द हो रहा है। तो यहाँ कौन सी विभक्ति आएगी? यहाँ पर आएगी में। स्वामी जी पेट में दर्द हो रहा है। अगला है, पेंसिल खाली स्थान लिखो। कौन सी विभक्ति होगी? पेंसिल से लिखो। अगला है, नाटक खाली स्थान सभी पात्रों ने अच्छा अभिनय किया। तो यहाँ कौन सी विभक्ति आ जाएगी? नाटक के सभी पात्रों ने अच्छा अभिनय किया। तो बच्चों, अभी हमने अभ्यास कार्य किया। अब इस एकांकी का कुछ गृह कार्य आप लोग घर से भी करके लाना। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर गृह कार्य दे रही हूँ। इसका पहला प्रश्न है, भीड़ स्वामी जैसे लोगों के ढोंग से क्यों प्रभावित हो जाती है? अगला प्रश्न है, बीमार पड़ने पर हमें किसी साधु के पास जाना चाहिए या डॉक्टर के पास? कारण सहित उत्तर लिखो। अगला प्रश्न है, जादू दिखाने वाला या मदारी का खेल दिखाने वाला भीड़ को ताली बजाने के लिए क्यों कहता है? अगला प्रश्न है, इस एकांकी की कथा को अपने शब्दों में लिखो।
अगला प्रश्न है, नीचे बने चित्रों को देखो और उसके आधार पर एक कहानी बनाकर लिखो। तो ये आप लोगों को अपने मन से करना पड़ेगा सिर्फ चित्र को समझकर। तो यहाँ पर आपको ये चार चित्र दिए गए हैं। अब इन चारों चित्रों में आपको क्या-क्या समझ आ रहा है, इसको आपको अपने शब्दों में लिख कर लाना है। ठीक है, तो अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे।